नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम ने एक बड़े ड्रग सिंडिकेट का पर्दाफाश किया। इस मामले पर हमसे बातचीत करने के लिए मौजूद हैं DDG ऑपरेशन Sanjay Singh. Sir, क्या था ये पूरा मामला और कितने लोगों को अभी तक गिरफ्तार किया जा चुका है?
एक अभी दो दिन पहले हमने एक बड़े अंतर्राष्ट्रीय गिरोह का पर्दाफाश किया है और ये गिरोह गिरोह का जो चीफ है वो दुबई से ड्रग ट्रैफिकिंग नेटवर्क रन कर रहा है और इनके साथ ये इंडियन है और इसके साथ अफ़गानीज़ हैं और कुछ पाकिस्तान के लोग हैं। तो अभी तक हमने इस केस में चार लोगों को अरेस्ट किया है और ये जो नेटवर्क है वो स्मगल भी करता है, हेरोइन बाहर से स्मगल करता है और सी रूट से कर रहा है, लैंड बॉर्डर के थ्रू कर रहा है और यहाँ भी इंडिया के अंदर भी ये मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहा है और ये सारा बाहर से मंगा के या जो मैन्युफैक्चरिंग होती है फिर इसकी सप्लाई डिफरेंट प्लेसेस में होती है इंडिया के अंदर, पंजाब, हरियाणा, यूपी। तो अभी तक हमने चार लोगों को गिरफ़्तार किया है, उसमें दो अफ़गान हैं और बाकी दो इंडियन हैं।
सर, जो गुजरात एटीएस के साथ आपने ऑपरेशन किया था, उसमें जो गिरफ्तारी हुई थी, क्या उसी ऑपरेशन को आगे बढ़ाते हुए शाहीन बाग में आप लोगों ने छापेमारी की?
आ, आ, पहला जो ऑपरेशन हमने किया था एटीएस गुजरात के साथ किया था और आ, जब ये केस हम इन्वेस्टिगेट कर रहे थे तो उसी दौरान हमें एक इनपुट आई रिलायबल सोर्स से दैट वो शाहीन बाग में आ, कुछ बड़े पैमाने पे हेरोइन स्टोर किया हुआ है और उस इनपुट के अनुसार हमने एक टीम वहाँ पे भेजी और टीम ने सर्च के दौरान 50 केजी हेरोइन और 47 केजी सस्पेक्टेड नारकोटिक्स और 30 लाख रुपए बरामद किए हैं।
सर, क्या इस मामले की जांच नार्को टेरर एंगल से भी की जा रही है, जैसा कि अब तक की इन्वेस्टिगेशन में सामने आया है?
अभी इन्वेस्टिगेशन इनिशियल स्टेज में है, हम सारे एंगल्स पे इसकी जांच करेंगे क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय इसमें गिरोह है, तो बट अभी तक इन्वेस्टिगेशन में टेरर एंगल सामने नहीं आया है।
सर, तालिबान से क्या कनेक्शन निकल करके सामने आया है? जिस तरीके से अफगानिस्तान से ड्रग्स आई है, तो क्या तालिबानी कोई कनेक्शन भी सामने आ रहा है इसमें सर?
अफ़गान आ, आ, इन्वॉल्वमेंट तो डेफिनेट है। तालिबान से इनका क्या लिंक है अभी तक हमारे इन्वेस्टिगेशन में कुछ इस तरह की बातें क्लियर नहीं हुई।
सर, एक आखिरी सवाल मेरा ये कि क्योंकि दुबई से इनका कनेक्शन आपने बताया, तो क्या डी कंपनी से भी तार जुड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं अंडरवर्ल्ड से तार जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं?
अभी इन्वेस्टिगेशन अभी इनिशियल स्टेज में है, सारे सारी चीज़ों की जांच की जाएगी। अगर कुछ ऐसा लिंक नज़र आएगा तो हम शेयर करेंगे मीडिया के साथ।
सर, बस एक रूट जानना चाहूँगा सर, इनका रूट किस तरीके से होता है, किस तरीके से इंडिया के अंदर, क्योंकि आप लोगों की नज़र लगातार बनी रहती है, उसके बावजूद जो है जो ड्रग्स है वो इंडिया के अंदर आ जाती है, तो क्या रूट रहता है, किस तरीके से ये पहुँचा देते हैं इंडिया के अंदर ड्रग्स को?
जी, जैसा मैंने आपको बताया कि ये स्मगल सी रूट से भी कर रहे हैं, लैंड रूट से कर रहे हैं, लीगल चैनल से भी कर रहे हैं। लीगल चैनल से इस तरह से कि कुछ जो लीगल गुड्स हैं, जैसे ये मुलेठी है, मुलेठी इंपोर्ट होती है और मोस्टली ये अफ़गानिस्तान से आती है, तो मुलेठी के साथ इनको ये इस मुलेठी स्टिक्स में उसमें इम्प्लांट कर देते हैं हेरोइन को और सी रूट से स्मगल होके आ, आ रही है। सो ये हर तरह सी रूट सी रूट में लीगल चैनल्स में आ रही है, कंटेनर के थ्रू भी आ रही है और फिशिंग वेसल से टोटली इलिजिटिमेट रूट भी ये ले रहे हैं। और इसके साथ साथ ये जो रैकेट है इसमें ये खुद भी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं इंडिया के अंदर, और मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो लोग यहाँ पे यूज़ किए जा रहे थे उसमें दो अफ़गान थे, उनको हमने कल गिरफ़्तार किया है।
तो यानी कि सर इस मामले में अभी आगे और गिरफ्तारियां होना बाकी हैं अभी?
हाँ बिल्कुल, इस इस पूरे पूरे नेटवर्क का जितने भी लोग इसमें इन्वॉल्व हैं सब उनको हम हमारी कोशिश होगी कि उन सबको गिरफ़्तार करें और हमारी अभी कई जगह सर्चेस हो रही हैं तो अभी गिरफ्तारियाँ और भी होंगी।
तो ये थे डीडीजी संजय सिंह, जिन्होंने साफ तौर पर यह बताया कि इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है और इस मामले में और आरोपियों का गिरफ्तार होना बाकी है। कई जगह पर छापेमारी NCB की चल रही है। कैमरामैन राजेंद्र सिंह के साथ मनोज वर्मा, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।